Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and today I'll teach you class 11th English chapter Albert Einstein at School. तो this is a very interesting chapter. इस चैप्टर से हमें Albert Einstein के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। So let us start the detailed explanation of this chapter. तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, Albert Einstein कहाँ है? अपने स्कूल में है और उनकी हिस्ट्री की क्लास चल रही है। उनके हिस्ट्री के टीचर का नाम है मिस्टर ब्रॉन और वो उनसे क्वेश्चन पुटअप करते हैं। वो पूछते हैं, आइंस्टाइन जल्दी से बताओ कि बैटल ऑफ वाटरलू कब हुई थी, प्रूशियन ने जो है फ्रेंच आर्मीज़ को कब हराया था। तो इफ़ यू रिमेंबर, हमने भी क्लास टेंथ में ये लर्न करा था कि एक बैटल ऑफ वाटरलू हुई थी, उसमें प्रूशियन आर्मी ने फ्रेंच आर्मी को हरा दिया था। तो वही क्वेश्चन जो है Albert Einstein के टीचर उनसे पूछते हैं कि जल्दी से बताओ कौन से ईयर में जो है डिफीट करा था प्रूशियन आर्मी ने फ्रेंच आर्मी को। तो आइंस्टाइन कहते हैं आई डोंट नो सर, मुझे आंसर नहीं आता। तो उनके टीचर गुस्से में बोलते हैं क्यों नहीं आता तुम्हारे को, मैंने इतनी बार तो तुम्हें बताया है, क्यों नहीं आता तुम्हें। तो आइंस्टाइन कहते हैं sir I must have forgotten, sir मैं भूल गया। तो आप समझ सकते हो कि आपके टीचर कह रहे हैं क्यों नहीं आता, तो आइंस्टाइन ने सीधा जवाब दे दिया मैं भूल गया। तो उनके टीचर कहते हैं अच्छा तुम भूल गए हो क्या, तुमने कभी कोशिश करी है इनको लर्न करने की। तो एग्जैक्टली आप इमेजिन कर सकते हो जैसे हमारे टीचर्स हमें डांटते हैं तो उनके टीचर भी उन्हें डांट के कहते हैं अच्छा कभी कोशिश भी करिए बैठ के लर्न करने की कि बैठ के चलो लर्न कर लेता हूँ कि ये डेट एंड इवेंट्स ये कब हुआ और ये लर्न कर लेता हूँ। तो आइंस्टाइन कहते हैं नहीं सर, मैं कभी लर्न करने की कोशिश ही नहीं करता हूँ, I don't see any point in learning. तो डायरेक्टली जो है आइंस्टाइन अपने टीचर को कहते हैं कि सर मैं डेट एंड इवेंट्स लर्न नहीं करना चाहता हूँ, मुझे कोई पॉइंट ही नहीं लगता इन डेट एंड इवेंट्स को लर्न करने में कि ये डेट एंड इवेंट को मैं कभी भी बुक खोल के चेक कर सकता हूँ, so I don't see any point in learning it, तो मैं इन्हें लर्न ही नहीं करता हूँ। और ये बात सुन के उनके टीचर बिल्कुल ही स्पीचलेस हो जाते हैं।
तो Albert कि भैया
आइंस्टाइन के टीचर बिल्कुल स्पीचलेस हो जाते हैं उनकी ये बात सुन के कि वो कह रहे हैं कि कभी भी मैं बुक खोल के चेक कर सकता हूँ। तो उनके टीचर पूछते हैं कि डोंट यू थिंक कि हमारे स्कूल में जो कुछ भी हमें पढ़ाया जाता है हम सब कुछ बुक खोल के चेक कर सकते हैं। तो आइंस्टाइन कहते हैं हाँ सर, जो कुछ हमें पढ़ाया जा रहा है वो सब हम बुक खोल के चेक कर सकते हैं। तो उनके टीचर कहते हैं देन इट मीन्स दैट तुम्हें जो है लर्निंग थिंग्स में जो है इंटरेस्ट नहीं है, यू थिंक दैट हमें जो है फैक्ट्स को लर्न नहीं करना चाहिए। तो आइंस्टाइन कहते हैं येस सर, मैं यही बिलीव करता हूँ, फ्रैंकली सर आई डोंट, यानी कि sir yes I don't see any point in learning facts, यानी कि ये जो फैक्ट्स वगैरह होते हैं ना, डेट एंड इवेंट्स हो गई या जो चीज़ें फैक्चुअल नॉलेज है उसको हमें लर्न नहीं करना चाहिए। तो उनके टीचर गुस्से में कहते हैं तो मतलब इसका मतलब ये है कि तुम्हारा तो एजुकेशन में भरोसा ही नहीं है, क्योंकि हमारे स्कूल में जितनी भी एजुकेशन होती है वो यही होती है कि हमें फैक्ट्स को लर्न करना होता है, तो इसका मतलब ये है कि तुम एजुकेशन पे ही बिलीव नहीं करते हो। तो आइंस्टाइन कहते हैं ओ yes sir I do, I don't think learning facts is education. तो जो है आइंस्टाइन कहते हैं कि सर नहीं, मैं एजुकेशन पे बिलीव करता हूँ, बट मेरे अकॉर्डिंग ये बैटल ऑफ वाटरलू की डेट लर्न करना और ये डेट एंड इवेंट्स लर्न करना, इसको मैं एजुकेशन में कंसिडर नहीं करता हूँ। तो अब उनके टीचर को आ जाता है हैवी वाला गुस्सा और वो गुस्से में सरकास्टिकली आइंस्टाइन को बोलते हैं अच्छा ठीक है, तो तुम्हें तो भैया स्कूल में जो एजुकेशन मिल रही है उस पर भरोसा ही नहीं है, तो जल्दी से आइंस्टाइन जी अपनी थ्योरी ऑफ एजुकेशन हमें बता दो कि तुम्हारे अकॉर्डिंग क्या पढ़ाना चाहिए हमें स्कूल में। तो आइंस्टाइन फ्लश करते हैं, यानी कि आइंस्टाइन थोड़ा सा ब्लश करते हैं जब उनके टीचर उन्हें ऐसे बोलते हैं टॉन्टिंग स्टाइल में।
और वो जो है बताते हैं, आइंस्टाइन कहते हैं कि सर मेरे अकॉर्डिंग जो है, अब वो अपनी आइंस्टाइन थ्योरी भी देने लग गए हैं एजुकेशन की। कहते हैं कि सर मेरे अकॉर्डिंग हमें जो है फैक्ट्स को लर्न नहीं करना चाहिए, डेट एंड इवेंट्स को लर्न नहीं करना चाहिए कि ये वाटरलू किस दिन पे हुई। इनफैक्ट हमें रीज़न को जानना चाहिए कि ये बैटल क्यों हुई, यानी कि जो बैटल वाटरलू है इसका डेट एंड इवेंट हमें लर्न नहीं करना चाहिए, हमें ये लर्न करना चाहिए कि क्यों सोल्जर्स ने जो है अपने हथियार उठाए और एक दूसरे को मारना शुरू करा। तो आइंस्टाइन अपना लेक्चर देना शुरू हो जाते हैं कि मैं चाहता हूँ कि रीजन्स पे हमें फोकस करना चाहिए, और ये सुन के जो है उनके टीचर को बहुत गुस्सा आता है और वो क्या करते हैं, पनिशमेंट दे देते हैं आइंस्टाइन को और कहते हैं कि बस बस मुझे कोई नहीं जाननी है तुम्हारी आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ एजुकेशन, और आज जो है तुम्हें एक्स्ट्रा पीरियड के लिए स्कूल में रुकना होगा। आप पनिशमेंट भी देते हो, पनिशमेंट देने के बाद और डांटते हैं आइंस्टाइन को और पता है क्या कहते हैं कि वैसे तुम्हें मैं पनिशमेंट तो दे रहा हूँ स्कूल में एक्स्ट्रा वर्क के लिए रुकने की, बट उससे तुम्हारा कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है क्योंकि तुम्हें स्कूल के एजुकेशन सिस्टम पर भरोसा नहीं है। और जो है आइंस्टाइन को कहते हैं कि तुम हमारे स्कूल के लिए एक डिसग्रेस हो, तुम स्कूल आते ही क्यों हो, तुम स्कूल आना बंद कर दो। और जैसे ही उनके टीचर ये कहते हैं कि तुम स्कूल आते ही क्यों हो, तो आइंस्टाइन कहते हैं सर मेरी मर्जी नहीं है, मुझे ज़बरदस्ती आना पड़ता है। तो जस्ट इमेजिन आपके टीचर आपको कह रहे हैं स्कूल क्यों आ रहे हो और तुम अपने टीचर को कह रहे हो सर मेरा खुद मन नहीं करता स्कूल आने का, मुझे तो ज़बरदस्ती आना पड़ा है। ये बात सुन के उनके टीचर को और गुस्सा तो आ जाता है और उनके टीचर उन्हें और डांटते हैं, कहते हैं कि तुम बहुत अनग्रेटफुल हो, अपने पापा को बोलो कि तुम्हें स्कूल से निकलवा दे, तुम्हें स्कूल आना ही नहीं चाहिए। विद दिस ये वाला सीन हमारा कंप्लीट हो जाता है। आइंस्टाइन की काफ़ी सारी डांट पिट जाती है स्कूल में अपनी। अब जो है आइंस्टाइन काफ़ी मिजरेबल फील कर रहे होते हैं, यानी कि बहुत ही बुरा सा फील कर रहे होते हैं। और बुरा वो इसलिए फील नहीं कर रहे होते कि उनकी इतनी सारी स्कूल में डांट पिटी थी, उनका दिन बहुत बुरा गया था, नहीं, वो बुरा इसलिए फील कर रहे होते कि उन्हें अगले दिन फिर से स्कूल जाना था। तो यहाँ आप समझ सकते हो कि एल्बर्ट आइंस्टाइन को अपना स्कूल जाना अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि जिस स्कूल में वो थे वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उन्हें चीज़ों को लर्न करने पे, फैक्चुअल नॉलेज पे, रॉट लर्निंग पे ज़्यादा फोकस करा जाता था rather than understanding the reasons, ठीक है। तो इसलिए उन्हें अपना स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं था। तो आइंस्टाइन इसलिए परेशान थे क्योंकि जो है उन्हें अगले दिन फिर स्कूल जाना था, उन्हें स्कूल जाना पसंद नहीं था। और अगर वो अपने फादर को कहते भी कि वो उन्हें स्कूल से निकलवा दे तो उनके फादर नहीं मानते, क्योंकि उनके फादर ने उन्हें बोला हुआ था कि जब तक वो अपना डिप्लोमा नहीं ले लेते हैं, डिप्लोमा समझ के आप, जब तक उन्हें डिग्री नहीं मिल जाती है, जब तक वो स्कूल पास नहीं करेंगे तब तक वो उन्हें उस स्कूल से नहीं निकलवाने वाले हैं। तो अब जो है आइंस्टाइन परेशान होके अपनी लॉजिंग्स में यानी कि अपने घर वापस चले जाते हैं। अब उनका घर कहाँ था? उन्होंने एक रेंट पे कमरा ले रखा था म्यूनिक की एक बहुत ही पुअरेस्ट लोकेशन पे। म्यूनिक कहाँ है? जर्मनी में ही है। वहीं पे आइंस्टाइन का स्कूल था, वहीं पे एक पुअरेस्ट से क्वार्टर में जो है उनका कमरा था, ठीक है। अब वो जो है वो कमरा काफ़ी पुअर से स्लम एरिया से में था। वहाँ पे जो था उन्हें बहुत ही बैड फूड मिलता था, खाना बहुत गंदा मिलता था, कोई कंफर्ट नहीं था उन, उनके उस कमरे में। बट देखो उनको ना उस चीज़ से प्रॉब्लम नहीं थी कि वो उन्हें बेकार खाना मिल रहा है या वो एक वेल फर्निश्ड फ्लैट में नहीं रह रहे हैं, वो एक पुअर से लॉजिंग में रह रहे हैं, उन्हें उस चीज़ से प्रॉब्लम नहीं थी। उन्हें प्रॉब्लम ये थी कि जिस सोसाइटी में वो रह रहे थे ना, वो म्यूनिक का एक पुअर सा जो क्वार्टर था, वहाँ पे ना लोग बहुत अनसिविलाइज थे, लोग काफ़ी वायलेंस करते थे वहाँ पे। इनफैक्ट जो उनकी लैंड लेडी थी, यानी कि जिसके घर में वो किराए पे रहते थे, वो भी बहुत वायलेंस करती थी। वो रोज़ अपने बच्चों को मारती थी, ठीक है, और सैटरडे को उसका हस्बैंड जो था वो शराब पी के आता था, वो उसको मारता था। तो बहुत वायलेंस होता था वहाँ पे उनके उस एरिया में, तो इसलिए आइंस्टाइन को वहाँ रहना पसंद नहीं था। तो एग्जाम में इसको भी ध्यान रखना कि आइंस्टाइन को वहाँ रहना पसंद क्यों नहीं था, क्योंकि वहाँ के लोग वायलेंस करते थे, इसलिए नहीं था कि वहाँ उन्हें गंदा खाना मिलता था। तो आगे मूव करते हैं। अब आगे हमारे को जो है हमारी चैप्टर में एक नया करेक्टर आता है, कौन? एल्बर्ट आइंस्टाइन के फ्रेंड यूरी। तो आइंस्टाइन बहुत परेशान होते हैं, तो वो अपने फ्रेंड यूरी से फ़ोन पे बात कर रहे होते हैं और उन्हें सब कुछ बता रहे होते हैं। तो उनके फ्रेंड यूरी कहते हैं कि एटलीस्ट तुम परेशान मत हो, एटलीस्ट तुम्हारे पास अपना कमरा तो है, तुम्हारे पास अपना एक पर्सनल रूम है, चाहे तुम्हारे आसपास में अनसिविलाइज लोग रहते हैं, एटलीस्ट तुम्हारे पास अपना पन-, अपना पर्सनल कमरा है। तो आइंस्टाइन रिप्लाई करते हैं अपने फ्रेंड को यूरी को कि नहीं नहीं, मैं जहाँ रहता हूँ वो जगह अच्छी नहीं है, जहाँ तुम रहते हो वो अच्छी है, चाहे तुम पुअर स्टूडेंट्स के साथ रहते हो बट एटलीस्ट जहाँ तुम रहते हो वहाँ कोई सिविलाइज लोग रहते हैं। तो इससे आप समझ सकते हो कि उनका फ्रेंड जो यूरी है वो कहीं और रहते होंगे, ठीक है, और वहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ वो किसी कमरे को शेयर करते होंगे, हो सकता है वो हॉस्टल में रहते हों, वहाँ पे वो स्टूडेंट्स के साथ कमरे शेयर करते हो। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि तुम अच्छी जगह रहते हो, तुम्हारे आसपास में सिविलाइज लोग रहते हैं, चाहे गरीब स्टूडेंट्स ही क्यों ना हो, पुअर स्टूडेंट्स ही क्यों ना हो, at least you live with civilise people. तो यूरी कहते हैं नहीं नहीं, जिनके साथ मैं रहता हूँ वो भी कोई सिविलाइज नहीं है, you can see here they are not at all civilise. Yuri replied. Yuri अपने फ्रेंड को कहते हैं, आइंस्टाइन को कहते हैं कि नहीं, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ भी सिविलाइज लोग नहीं रहते हैं, तुमने अभी लास्ट वीक जो डुअल हुआ था उसके बारे में नहीं सुना? तो दोनों बात कर रहे हैं। तो वो डुअल मतलब क्या होता है, फाइट। तो यूरी बताते हैं कि जहाँ वो रह रहे हैं वहाँ पे अभी लास्ट वीक क्या हुई है, एक फ़ाइट हुई है, यानी कि दो स्टूडेंट्स ने आपस में लड़ाई करी है और उस लड़ाई में एक लड़के ने दूसरे लड़के का मर्डर कर दिया। और ये बात सुन के आइंस्टाइन पूछा अच्छा मर्डर कर दिया, तो उस लड़के का क्या हुआ जिसने मर्डर करा था, उसे कोई पनिशमेंट मिली? तो जो है यूरी कहते हैं नहीं, उसे कोई पनिशमेंट नहीं मिली, पुलिस ने उसे छोड़ दिया है।
एंड जिसने
मर्डर करा है उसको कोई रिग्रेट भी नहीं है मर्डर करने का। आप यहाँ देख सकते हो nothing, of course he is even proud of it, his only worry is that the authorities have told him not to fight any more and he is upset about this because he hasn't has a single scar on his face. तो यूरी बता रहे हैं कि जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ भी कोई सिविलाइज लोग नहीं रहते। अभी रिसेंटली एक लड़के ने दूसरे लड़के का मर्डर कर दिया, तो जिसने मर्डर करा है उसे कोई दुख नहीं हो रहा है, इनफैक्ट उसे दुख इस बात का हो रहा है कि अब अथॉरिटीज़ ने यानी कि पुलिस ने उसे लड़ाई झगड़ा करने के लिए मना कर दिया है और उसके मुंह पे कोई स्कार भी नहीं है जिसे दिखा के वो एक ट्रॉफी, एक ऑनर बैच की तरह लोगों को बता सके कि मैं बहुत बड़ा कोई गुंडा हूँ और मैंने किसी का मर्डर करा है। तो आप यहाँ इस पैरा से समझ सकते हो कि जहाँ यूरी रहते हैं वहाँ भी अनसिविलाइज लोग रहते हैं और जहाँ आइंस्टाइन रह रहे हैं वहाँ भी अनसिविलाइज लोग रह रहे हैं। तो आइंस्टाइन कहते हैं अच्छा ये बच्चे अपने आप को स्टूडेंट्स कहते हैं, ये जो एक दूसरे का मर्डर कर रहे हैं। तो जो है यूरी कहते हैं यस, और एक दिन तुम भी ऐसे ही स्टूडेंट बन जाओगे। तो जो है आइंस्टाइन कहते हैं I doubt it, मुझे नहीं लगता कि मैं कभी भी डिप्लोमा हासिल कर पाऊंगा या कभी भी मैं एक स्टूडेंट बन पाऊंगा, ठीक है, क्योंकि उनको तो स्कूल में लर्न ही नहीं होती हैं चीज़ें, तो उन्हें लगता है उन्हें कभी डिप्लोमा नहीं मिलेगा।
अब आगे बढ़ते हैं हम चैप्टर में। अब आगे कॉन्वर्जेशन बता रखी है एल्बर्ट आइंस्टाइन की एंड उनकी कज़न की, जिसका नाम है एल्सा। एल्सा से आगे चल के उनकी शादी भी हो जाती है। तो एल्सा जो है बर्लिन में रहती है। बर्लिन का है जर्मनी में है और म्यूनिक भी जर्मनी में है। एल्सा बर्लिन में रहती है अपने फादर के साथ में। तो एल्सा आइंस्टाइन से मिलने आती रहती है। तो वो आइंस्टाइन से मिलने आई हुई थी। तो आइंस्टाइन उसको भी यही कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि मुझे डिप्लोमा मिलेगा या मैं स्कूल से पास हो सकता हूँ। तो एल्सा उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि नहीं, तुम भी चाहो तो है पास कर सकते हो। तुम्हारे से काफ़ी ज़्यादा मैंने ऐसे लड़के देखे हैं जो पढ़ाई में अच्छे नहीं हैं, वो भी डिप्लोमा हासिल कर लेते हैं। अगर तुम जो है पढ़ने की कोशिश करोगे, यानी कि अगर तुम बुक्स में से लर्न करने की कोशिश करोगे तो I think तुम्हें डिप्लोमा मिल जाएगा। तो आइंस्टाइन कहते हैं यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, मैं लर्निंग बाय हार्ट में अच्छा नहीं हूँ, मैं अच्छे से लर्न नहीं कर सकता हूँ। तो पता है एल्सा उन्हें क्या जवाब देती है? एल्सा कहती है दैट लर्निंग करने के लिए हमें अच्छा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, you don't need to be good at it, यानी कि लर्न तो कोई भी कर सकता है। वो कहती हैं तुम पैरट की तरह कुछ भी लर्न कर सकते हो, तुम्हारे हाथ में अगर जो बुक है तुम बस उसको बार बार रीड करना शुरू करो, कुछ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत नहीं है, you will definitely learn it, added Elsa. तुम बस ट्राई नहीं करते हो। तो एल्सा कहती है कि तुम कभी कोशिश ही नहीं करते हो, मैंने तुम्हें हमेशा बुक्स के साथ में देखा है, अभी भी तुम्हारे हाथ में एक बुक है, बट तुम कभी नहीं लर्न करने की कोशिश नहीं करते हो, अगर कोशिश करोगे तो शायद तुम्हें लर्न हो जाए। और फिर एल्सा पूछती है कि ये जो बुक तुम्हारे हाथ में है ये कौन सी बुक है? तो आइंस्टाइन के हाथ में उस समय बुक थी। तो इससे आप एक चीज़ समझ सकते हो कि आइंस्टाइन जो थे उन्हें बुक्स में इंटरेस्ट था, बस उन्हें वो लर्निंग फैक्ट्स वाली चीज़ में इंटरेस्ट नहीं था। तो आइंस्टाइन बताते हैं ये बुक है ऑन जियोलॉजी। अब जियोलॉजी तो एल्सा कहती है अच्छा जियोलॉजी रॉक्स एंड थिंग्स, अच्छा तुम स्कूल की बुक है ये, तुम लर्निंग के लिए ये ले रखी है हाथ में। तो आइंस्टाइन कहते हैं नहीं, हमारे स्कूल में तो साइंस पढ़ाई नहीं जाती है, ये तो एक्स्ट्रा बुक है। तो आप समझ जाओ कि आइंस्टाइन जो है आउट ऑफ syllabus की बुक्स पढ़ते हैं, अपने स्कूल वाली बुक्स है वो नहीं पढ़ते, आउट ऑफ syllabus उन्हें सब पढ़ने में इंटरेस्ट है जो साइंस से रिलेटेड हो, जहाँ पे रॉट लर्निंग नहीं पढ़ाई जा रही हो। तो एल्सा कहती है then why are you studying it, जब स्कूल में पढ़ाई नहीं जा रही है जियोलॉजी तो जियोलॉजी की बुक लेके क्या कर रहे हो? तो आइंस्टाइन कहते हैं मुझे पसंद है ये बुक। और एल्सा साई करके कहती है, साई मतलब उफ ऐसे करके कहती है, ओह you are right of course Albert, she said won't help with your diploma. तो उनकी कज़न एल्सा जो है उन्हें समझाने की कोशिश करती है, अच्छा ठीक है तुम्हें जियोलॉजी में इंटरेस्ट है, तुम्हें अच्छी लगती है, तुम इसलिए पढ़ रहे हो, तुम पढ़ लो, बट इससे तुम्हें डिप्लोमा मिलने में कोई हेल्प नहीं मिलेगी क्योंकि स्कूल की बुक नहीं थी, वो out of the syllabus book थी। तो जैसे हम लोग कभी आउट ऑफ द syllabus में तो स्टोरी बुक्स पढ़ते हैं, but you can see Albert Einstein, the Albert Einstein, अगर उन्हें आउट ऑफ syllabus कुछ पढ़ना था तो वो क्या पढ़े थे, जियोलॉजी की बुक पढ़े थे। तो यहाँ से आप उनके माइंड की पावर के बारे में अंदाज़ा लगा सकते हो कि उन्हें लर्निंग में लर्निंग नहीं करनी थी उनको, ही वांटेड समथिंग डिफरेंट। तो आगे देखते हैं चैप्टर में क्या होता है। तो आइंस्टाइन को बिल्कुल नहीं लग रहा था कि वो जो है डिप्लोमा हासिल कर पाएंगे। Apart from book of science his only comfort was music. तो यहाँ मैंने कहा था ना आपको कि हमें एल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा।
तो बुक ऑफ साइंस के अलावा उनको एक कंफर्ट मिलता था वायलिन बजा के। तो वो पूरा दिन बहुत देर तक वायलिन बजाते रहते थे जब तक उनकी लैंड लेडी आके उन्हें गुस्सा नहीं करती थी। और उनकी लैंड लेडी आके उन्हें गुस्से में कहती थी कि ये वायलिन की जो आवाज़ है ये मुझे रोने जैसी लगती है, बंद कर दो इसे बजाना, वैसे ही मेरे बच्चे सारा दिन रोते रहते हैं और अब तुम भी वायलिन बजा रहे हो, बंद करो। तो आइंस्टाइन कहते हैं जब भी वो मुझे डांटने आती थी ना ये कहते हुए कि वायलिन की आवाज़ उन्हें रोने जैसी लगती है और मेरे बच्चे भी रोते रहते हैं, तो मेरा मन करता है उसे बोल दूँ कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारी वजह से ही रोते हैं, तुम उन्हें पीटती हो इसलिए तुम्हारे बच्चे रोना शुरू कर देते हैं। बट वो कहते हैं मैं कुछ नहीं कहता हूँ और मैं सिंपली वायलिन बजाना बंद कर देता हूँ। अब आगे बढ़ते हैं।
ठीक है।
अब एक दिन आइंस्टाइन अपने फ्रेंड यूरी को कहते हैं I must get away from here, यानी कि मुझे अब यहाँ पे और नहीं रहना चाहिए यूरी, और मैं यहाँ रह के टाइम वेस्ट ही कर रहा हूँ और अपने फादर के पैसे भी वेस्ट कर रहा हूँ।
कहते हुए
उन्हें यही लग रहा है कि वो कभी डिप्लोमा हासिल नहीं कर पाएंगे, तो उन्हें अपने फादर के पैसे और जो है अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर बेटर होगा अगर मैं अभी रुक जाऊँ। तो जो है उनके फ्रेंड कहते हैं क्या करोगे तुम, कैसे रुक सकते हो, what will you do. तो जो है आइंस्टाइन कहते हैं that I don't know if I go to Milan I am afraid my father will send me back unless. तो जो है वो यूरी को कहते हैं, यूरी पूछता है अच्छा क्या करना चाहते हो तुम, तुम्हें यहाँ नहीं रहना है तो क्या करना चाहते हो। तो आइंस्टाइन कहते हैं मुझे भी नहीं पता है, मुझे पता है कि अगर मैं वापस चला गया मिलान, मिलान कहाँ है इटली में, उनके फादर इस समय इटली में है, वो कहाँ है जर्मनी म्यूनिक में। वो कहता है कि अगर मैं मिलान चला भी गया वापस तो मुझे पता है कि मेरे फादर जो हैं मुझे वहाँ नहीं रखेंगे, मुझे यहाँ वापस भेज देंगे, अनलेस, अनलेस बोलते ही उनकी आंखों में चमक आ जाती है, यानी कि इस समय पे आइंस्टाइन के दिमाग में ना एक आइडिया आ गया है, एक तरकीब आ गई है जिससे वो म्यूनिक छोड़ के अपने फादर के पास वापस जा सकते हैं, उस स्कूल में से अपना एडमिशन हटवा सकते हैं। तो उनको एक आइडिया सा आता है और वो आइडिया आते ही वो क्या बोलते हैं अपने फ्रेंड यूरी, डॉक्टर को जानते हो क्या?
किसी को कि
तो यूरी कहता है नहीं, मेरे काफ़ी सारे मेडिकल स्टूडेंट्स हैं जो मेरे फ्रेंड है, बट मैं किसी डॉक्टर को नहीं जानता हूँ क्योंकि डॉक्टर्स बहुत सारे पैसे लेते हैं और मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं उन्हें देने के लिए, उनकी फ़ीस भरने के लिए। बट फिर यूरी पूछते हैं कि अच्छा तुम डॉक्टर के बारे में पूछ क्यों रहे हो, why do you need a doctor. तो आइंस्टाइन कहते हैं कि सपोज करो कि अगर कोई डॉक्टर कह दे कि मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है तो शायद मेरे फादर जो है मुझे यहाँ से वापस ले जाएँ। तो नर्वस ब्रेकडाउन का मतलब होता है एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे आप इतने अनहैप्पी हो जाओ कि आप कंटिन्यू ना कर पाओ अपनी लाइफ। तो वो एक तरीके से अपने दिमाग में एक तरकीब बना लेते हैं कि अगर कोई डॉक्टर कह दे कि उस स्कूल में रह के उन्हें नर्वस ब्रेकडाउन हो रहा है तो शायद वो अपने घर वापस जा सकते हैं और जो है अपने फादर के पास वापस जा सकते हैं और उन्हें उस स्कूल में नहीं रहना पड़े। तो इसलिए वो यूरी को कहते हैं कि कोई ऐसा डॉक्टर मेरे लिए अरेंज करो जो स्पेशलिस्ट हो किसमें, नर्व्स में, वो एक न्यूरोलॉजिस्ट हो। तो यूरी कहता है अच्छा ठीक है, अगर मैंने कोई डॉक्टर ढूंढ भी लिया, कोई न्यूरोलॉजिस्ट अगर ढूंढ भी लिया, तो क्यों कोई डॉक्टर तुम्हारे को ये सब चीज़ें लिख के देगा, कोई डॉक्टर झूठ क्यों बोलेगा। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि तुम उस चीज़ की चिंता मत करो, मैं ना फेक कर दूंगा, मैं ऐसा रिएक्ट ही करूंगा कि मुझे सच्ची में नर्वस ब्रेकडाउन होने वाला है, तो वो डॉक्टर मेरी बात को मान जाएगा। तो यूरी हंस के कहने लगते हैं हाँ वैसे भी अगर दो तीन दिन तुम और स्कूल गए तो तुम्हें सच्ची में ही नर्वस ब्रेकडाउन हो जाएगा।
हो जाए।
तब कुछ दिन बीत जाते हैं और यूरी आते हैं आइंस्टाइन के पास और उनको बताते हैं कि उनको एक डॉक्टर मिल गया है जो आइंस्टाइन की हेल्प कर देंगे, ठीक है, वो एक न्यूरोलॉजिस्ट ही है। तो आइंस्टाइन बहुत खुश हो जाते हैं और यूरी जो है एक पेपर देता है जिसपे एड्रेस लिखा होता है डॉक्टर का और आइंस्टाइन डॉक्टर का नाम पढ़ते हैं। डॉक्टर का नाम क्या है? Doctor Ernst Weil. Is he a specialist in nerves trouble? तो आइंस्टाइन पूछा अच्छा ये डॉक्टर है, इनका नाम क्या है? डॉक्टर अर्नस्ट वील। अच्छा ये स्पेशलिस्ट है क्या नर्व्स में? तो यूरी कहते हैं नहीं ये स्पेशलिस्ट तो नहीं है, एक्चुअली ये लास्ट वीक ही डॉक्टर बने हैं और शायद तुम इनके फर्स्ट पेशेंट हो गए। तो यूरी अपना कोई ऐसा फ्रेंड ढूंढ लेते हैं जो अभी अभी डॉक्टर बने हैं और वो कहते हैं कि ये तुम्हारी हेल्प कर देंगे कर देंगे।
तुम्हारी हेल्प
तो आइंस्टाइन पूछते हैं अच्छा वो तुम्हारे स्टूडेंट लाइफ से फ्रेंड है? तो यूरी कहते हैं हाँ मैं अर्नस्ट को, यानी कि वो जो डॉक्टर है जिसके पास एल्बर्ट आइंस्टाइन जाएंगे, यूरी कहते हैं मैं उन्हें बहुत समय से जानता हूँ और वो बहुत समझदार हैं, तो प्लीज़ उनका ना पागल बनाने की कोशिश मत करना। तो एक्चुअली में यूरी आइंस्टाइन को कह रहे होते हैं जब तुम उस डॉक्टर के पास जाओगे, मेरे फ्रेंड के पास जाओगे, डॉक्टर फ्रेंड के पास, तो उसके सामने कुछ फेक एक्टिंग मत करना नर्वस ब्रेकडाउन की, क्योंकि तुम बहुत ही एक बैड लायर हो, तुम्हें झूठ बोलना आता नहीं है, तो जो कुछ भी सच है उन्हें बता देना, कुछ ऐसा प्रिटेंड मत करना जो तुम हो नहीं, यानी कि नर्वस ब्रेकडाउन की एक्टिंग मत करना। और नेक्स्ट डे शाम को उनकी अपॉइंटमेंट होती है डॉक्टर के साथ में। And you know Albert Einstein इतने टेंस्ड होते हैं कि वो कैसे उस डॉक्टर को फेस करेंगे दैट उन्हें एक्चुअली में बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं।
एक्चुअली मैं नर्वस
अब अगला दिन आता है और जो है एल्बर्ट आइंस्टाइन उस डॉक्टर के पास जाते हैं। कौन से डॉक्टर? डॉक्टर अर्नस्ट वील के पास।
तो अब काफ़ी
काफ़ी इंटरेस्टिंग है हमारा ये पार्ट चैप्टर का। तो डॉक्टर के पास जाते हैं एल्बर्ट आइंस्टाइन एंड डॉक्टर को जाके बोलते हैं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अपना ट्रबल आपको कैसे समझाऊँ, यानी कि मैं अपनी प्रॉब्लम आपको कैसे बताऊँ। तो डॉक्टर कहते हैं don't worry, तुम्हारे फ्रेंड ने मुझे सब कुछ बता दिया है। तो आइंस्टाइन कहते हैं क्या बता दिया है? तो वो कहते हैं मुझे तुम्हारे फ्रेंड ने सब बता दिया है कि तुम्हें नर्वस ब्रेकडाउन करने की एक्टिंग करनी है मेरे सामने और तुम्हारा स्कूल तुम्हें पसंद नहीं है, ऑल that, मेरे तुम्हारे फ्रेंड ने मुझे सब कुछ बता दिया है। तो जो है आइंस्टाइन कहते हैं, मतलब उनका फेस काफ़ी अजीब सा हो जाता है कि डॉक्टर को सब कुछ पता है। तो वो कहते हैं कि अरे मेरे फ्रेंड को ये सब तुम्हें नहीं बताना चाहिए था। तो जो है डॉक्टर कहते हैं क्यों नहीं बताना चाहिए था? तो आइंस्टाइन कहते हैं इसलिए नहीं बताना चाहिए था क्योंकि अब तुम मुझे प्रिस्क्रिप्शन लिखने से मना कर दोगे कि मुझे ब्रेकडाउन नहीं है, नर्वस ब्रेकडाउन नहीं है, तो तुम मेरे को जो है प्रिस्क्रिप्शन लिख के नहीं दोगे और फिर मैं स्कूल नहीं छोड़ पाऊँगा। तो जो है डॉक्टर कहते हैं don't be so sure of that, इतना श्योर मत हो इस बात को लेकर। तो आइंस्टाइन को समझ में नहीं आता डॉक्टर क्या कहना चाहते हैं, तो ये यहाँ से हम पढ़ते हैं। तो डॉक्टर कहते हैं don't be so sure of that, as a matter of fact I am pretty sure you are in a nervous state that about the school. तो डॉक्टर कहते हैं मैं प्रिटी श्योर हूँ कि तुम अपने स्कूल को लेकर बहुत ही ज़्यादा नर्वस हो। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि मैंने अभी तक आपको कुछ भी नहीं बताया है कि मेरे स्कूल में क्या होता है मेरे साथ, आप कैसे श्योर हो कि मैं नर्वस हूँ अपने स्कूल में, how can you know that. तो जो है डॉक्टर कहते हैं कि अगर तुम नर्वस नहीं होते तो तुम यहाँ तक मेरे पास नहीं आते ऐसा फेक प्रिस्क्रिप्शन लिखवाने के लिए, तो I am pretty sure कि तुम नर्वस ब्रेकडाउन से डील कर रहे हो अपने स्कूल में, तो don't worry I will write a prescription for you. और फिर जो है एल्बर्ट आइंस्टाइन से पूछते हैं कि चलो अगर मैंने तुम्हारे लिए प्रिस्क्रिप्शन लिख भी दिया दैट तुम्हारे को नर्वस ब्रेकडाउन है और तुम्हें स्कूल में नहीं रहना चाहिए, अगर मैं तुम्हारे लिए लिख दूंगा तो तुम करोगे क्या, अगर तुम स्कूल में नहीं पढ़ोगे तो क्या करोगे? तो आइंस्टाइन बताते हैं मैं इटली चला जाऊंगा, उनके फादर रहते हैं और वहाँ जाके अपने पेरेंट्स के साथ रहूँगा।
जाऊँगा।
वो कहते हैं अच्छा पेरेंट्स के साथ रह के क्या करोगे? तो बताते हैं वहाँ जाके मैं एक इटालियन कॉलेज या इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने की कोशिश करूँगा। तो डॉक्टर कहते हैं कि बिना डिप्लोमा के तुम एडमिशन कैसे लोगे, क्योंकि अगर वो स्कूल को छोड़ देंगे तो उन्हें डिप्लोमा तो नहीं मिलेगा। तो वो कहते हैं कि मेरे मैथ्स के जो टीचर है वो मुझे रेफरेंस लिख के दे देंगे और उससे मेरे को एडमिशन मिल जाएगा इटली के कॉलेज में।
तो विद this जो है डॉक्टर व्हील जो है काफ़ी डाउटफुली देखते हैं एल्बर्ट आइंस्टाइन को और कहते हैं well it's up to you.
तो डॉक्टर व्हील मेरे को
थोड़ा डाउटफुली देखते हैं आइंस्टाइन का ये प्लान सुन के उनको और फिर कहते हैं कि वैसे तुम यहाँ रह के भी अपना कुछ फ़ायदा नहीं कर रहे हो, तो मुझे बताओ अगर मैं ये लिख दूँ कि तुम्हें सिक्स मंथ्स के लिए स्कूल से दूर रहना है तो इट वुड बी ओके. तो आइंस्टाइन कहते हैं येस ये तो बहुत काइंड होगा, मेरे लिए बहुत सही होगा अगर आप ये लिख दो कि सिक्स मंथ्स तक मुझे स्कूल में नहीं रहना चाहिए। और जो है वो बोलते हैं इट इज़ नथिंग, इतनी हेल्प तो मैं तुम्हारी कर ही सकता हूँ, एज मैं भी एक समय पर एक स्टूडेंट था। और उनको सर्टिफिकेट दे देते हैं।
और आइंस्टाइन है
अब आइंस्टाइन पूछते हैं हाउ मच, मतलब फ़ीस के लिए पूछते हैं, तो जो डॉक्टर व्हील है वो कहते हैं कि नहीं मुझे फ़ीस देने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस अगर तुम्हारे पास एक्स्ट्रा पैसे होंगे तो जो फ्रेंड है हमारा यूरी उसको जो है सपर यानी कि डिनर पे ले जाना। तो आइंस्टाइन के पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे यूरी को खाना खिलाने के लिए, बट वो फिर भी कहते हैं अच्छा ठीक है, उनके कोई पैसे भी नहीं लगते, और वो कह देते हैं ठीक है मैं यूरी को जो है खाना खिला दूंगा, यानी कि उसको एक फ्रेंडली डिनर के लिए ले जाऊंगा। अब आगे देखते हैं क्या होता है। Isn't it wonderful, he said after showing Yuri the certificate. तो अब आइंस्टाइन बहुत खुश थे कि उनके पास एक सर्टिफिकेट है, वो बहुत खुशी से यूरी को वो सर्टिफिकेट दिखाते हैं, खुश होते हैं और कहते हैं कि अच्छा ये सर्टिफिकेट ठीक ही है, अगर तुम सिक्स मंथ्स तक अगर तुम इटली में कुछ कर भी नहीं पाओगे तो एटलीस्ट तुम वापस आके यहाँ से अपना डिप्लोमा ले सकते हो।
देख के हैं।
तो आइंस्टाइन कहते हैं नहीं मैं कभी उस स्कूल में वापस नहीं जाने वाला हूँ। एंड यूरी कहते हैं अच्छा हाँ ज़रूर से जो अपना जो रेफरेंस है, जो अपने मैथ्स टीचर है उनसे रेफरेंस ज़रूर ले लेना यहाँ से जाने से पहले। तो जो है अब मिस्टर कोच कौन है, एल्बर्ट आइंस्टाइन के मैथ्स टीचर, वो बहुत ही विलिंगली एल्बर्ट आइंस्टाइन के लिए एक रेफरेंस लिख देते हैं। रेफरेंस का क्या काम है यहाँ पे कि अगर उनके टीचर उनको रेफरेंस लिख के दे देंगे तो इन्हें इटली के किसी भी कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। तो उनके टीचर पूछते हैं क्या लिखूं मैं रेफरेंस में, ये मैथ्स टीचर उनसे पूछते हैं कि बताओ मैं क्या लिखूं तुम्हारे रेफरेंस में, क्या ये लिख दूं कि तुम थोड़े समय में इतने ज़्यादा अच्छे हो जाओगे कि तुम मुझे मैथ्स पढ़ा सकते हो।
आइंस्टाइन
तो आइंस्टाइन कहते हैं नो सर ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो जो है उनके जो मैथ्स टीचर हैं गाइस, उन्हें एल्बर्ट आइंस्टाइन की कैपेबिलिटी पता है कि वो कितने ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उनकी जो लेवल है माइंड का वो कितना ज़्यादा शार्प है, वो इनफैक्ट जितनी भी मैथ्स जो उनको स्कूल में पढ़ाई जाती है वो सब सीख चुके थे। तो इसलिए विलिंगली उनके जो टीचर हैं मैथ्स के वो उनके लिए रेफरेंस लिख देते हैं जिससे उन्हें इटली की यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाए। तो अब जो है एल्बर्ट आइंस्टाइन के पास अपना रेफरेंस था और वो बहुत खुश थे। बस अब उन्हें कहाँ जाना था, हेड मास्टर यानी कि प्रिंसिपल के पास जाना था अपना वो नर्वस ब्रेकडाउन वाला सर्टिफिकेट देने, जिससे कि जो है वो प्रिंसिपल उनको उनके घर जाने दे। तो अब एकदम से क्या होता है, सडनली एल्बर्ट आइंस्टाइन को हेडमास्टर बुला लेते हैं।
तो ठीक है।
आइंस्टाइन को हेडमास्टर ने बुलाया होता है, तो वही हेडमास्टर जिनके पास आइंस्टाइन को जाना होता है उन्होंने उनको अपने ऑफिस में बुलाया होता है। तो आइंस्टाइन खुश हो जाते हैं, एटलीस्ट मेरे दो तीन घंटे बच गए, अब मुझे वेट नहीं करना पड़ेगा, अपने आप ही हेडमास्टर सर ने मुझे बुला लिया है। और उन्हें कोई टेंशन भी नहीं होती है ये सोच के कि प्रिंसिपल सर ने उन्हें ऑफिस में क्यों बुलाया। आप इमेजिन करो प्रिंसिपल सर ऑफिस में बुलाएंगे तो बच्चा डरेगा ना, नहीं, उन्हें लगता है अरे किसी बात पनिशमेंट देने के लिए बुलाया होगा, और अब उन्हें पनिशमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। तो जैसे ही वो हेडमास्टर के ऑफिस में जाते हैं तो उनको जो है, अ, हेडमास्टर बोलते हैं that I am not going to punish you, मैं तुम्हें कोई पनिशमेंट देने के लिए आज यह नहीं बुलाया है।
And your work is terrible and I am not prepared to have you here any longer Einstein. और कहते हैं कि तुम्हारा जो वर्क है आइंस्टाइन वो बहुत टेरेबल है, तुम आज से इस स्कूल में नहीं रह सकते हो। I want you to leave the school now. तो हेड मास्टर आइंस्टाइन को अपने ऑफिस में बुला के ये कहते हैं कि मैं तुम्हें स्कूल से एक्सपेल कर रहा हूँ, तुम अब स्कूल में नहीं रह सकते हो। तो आइंस्टाइन कहते हैं लीव स्कूल नाउ, बहुत ही अमेज हो गए, बहुत ही हैरान हो गए, कहते हैं लीव स्कूल नाउ। तो हेडमास्टर कहते हैं येस मैंने यही कहा है, तुम लीव कर लो स्कूल को। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि मैं एक्सपेल हो गया हूँ, कि आपने मुझे स्कूल से सस्पेंड कर दिया, निकाल दिया आपने मुझे स्कूल से। हेडमास्टर कहते हैं you can take it the way if you wish. हाँ तुम ऐसा सोच सकते हो कि तो हम तुम्हें एक्सपेल कर रहे हैं स्कूल से, क्योंकि अगर हम तुम स्कूल में नहीं रहोगे तो तुम अपने हिसाब से पढ़ सकते हो। वैसे भी जो कुछ भी तुम्हें स्कूल में पढ़ाया जाता है वो तुम्हें पसंद नहीं है, तुम स्कूल में इतने क्वेश्चंस करते हो क्लासरूम के अंदर, it is impossible to teach in front of you, तुम्हारे सामने कोई टीचर पढ़ा ही नहीं सकता और तुम्हारी वजह से बाकी बच्चे नहीं पढ़ सकते हैं। तुम कांस्टेंट रिबेलियन हो, जैसे हर समय क्वेश्चन करते रहते थे ना एल्बर्ट आइंस्टाइन क्लासेस में कि ये क्यों पढ़ाया जा रहा है, ये क्यों पढ़ाया जा रहा है। तो हेडमास्टर कहते हैं कि हम तुम्हें स्कूल से निकाल रहे हैं क्योंकि तुम्हारी वजह से हम दूसरे बच्चों को भी नहीं पढ़ा पा रहे हैं। और ये बात सुन के एल्बर्ट आइंस्टाइन को ऐसा लगता है वो जो मेडिकल सर्टिफिकेट उनकी जेब में था उन्हें वो burning hole in his pocket लगता है। बर्निंग होल इन हिज पॉकेट क्यों लगता है? क्योंकि उन्होंने इतनी मेहनत करके गाइस वो सर्टिफिकेट बनवाया नर्वस ब्रेकडाउन का, जिससे वो स्कूल से बाहर निकल पाए, और आज उन्हें इतनी ईजिली जो है हेडमास्टर स्कूल से बाहर निकाल रहे थे, तो इसलिए उन्हें वो मेडिकल सर्टिफिकेट क्या लगता है, burning hole in the pocket. तो जो है एल्बर्ट आइंस्टाइन बोलते हैं अपने हेडमास्टर को, I was going to leave anyway, मैं तो वैसे ही जा रहा था। तो जो है हेडमास्टर रिप्लाई करते हैं then we are in agreement at least, तो एटलीस्ट हम एग्रीमेंट में, तुम्हें निकलना है स्कूल से और मैं तुम्हें स्कूल से निकाल रहा हूँ, तो अच्छा एग्रीमेंट है। और फॉर अ मोमेंट एल्बर्ट का मन कर रहा था कि वो जाने से पहले अपने हेडमास्टर को बोलें कि वो जो स्कूल में पढ़ा रहे हैं वो सही नहीं है और बहुत कुछ उन्हें बोले, बट वो कुछ नहीं करते हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं। और जब वो जा रहे होते हैं तो उनके हेडमास्टर उन्हें चिल्ला के बोलते हैं कि shut the door behind you, दरवाज़ा बंद करके जाओ, और एल्बर्ट आइंस्टाइन उन्हें इग्नोर करके वहाँ से बाहर चले जाते हैं। ही वॉक्ड स्ट्रेट आउट, उस स्कूल से बिल्कुल बाहर निकल जाते हैं। वो पाँच साल तक उस स्कूल में रहते बट तब भी वो जाने से पहले एक बार भी उस स्कूल को पीछे मुड़ के नहीं देखते हैं। बस जाने से पहले अपने फ्रेंड यूरी से मिलते हैं क्योंकि वही बेस्ट पार्ट था उनके म्यूनिक में रहने का। और एल्सा भी वापस बर्लिन में ही थी। एल्सा और यूरी के अलावा उनके कोई ज़्यादा फ्रेंड्स भी नहीं थे। तो वो जाने से पहले यूरी को गुड बाय बोलते हैं एंड यूरी उन्हें कहता है good bye and good luck said Yuri when he left. ही कौन है? एल्बर्ट आइंस्टाइन जब जाते हैं तो यूरी बोलते हैं good bye and good luck, you are going to a wonderful country, I think I hope you will be happier there. और गुड विशेस देते हैं आइंस्टाइन को कि अब तुम एक अच्छी कंट्री में जा रहे हो, यानी कि इटली में जा रहे हो, मिलान जा रहे हो, तो आई होप वहाँ पे तुम्हें अच्छा लगे। तो विद दिस ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है एल्बर्ट आइंस्टाइन एट स्कूल। तो आप यहाँ देख सकते हो कि एल्बर्ट आइंस्टाइन को उस स्कूल में नहीं रहना था, वो काफ़ी कुछ ट्राई करते हैं जैसे वो स्कूल से निकल जाए, बट फाइनली क्या होता है एल्बर्ट आइंस्टाइन को खुद ही स्कूल एक्सपेल कर देते हैं। तो with this you can even imagine this thing कि स्कूल वालों ने एल्बर्ट आइंस्टाइन को एक्सपेल कर दिया, वो उनकी रियल कैपेबिलिटी को जान ही नहीं पाए, बस एक ही था उनके मैथ्स टीचर जो उनकी रियल कैपेबिलिटी को जान पाए थे, जिन्होंने उनके रेफरेंस लेटर लिख के दिया था। तो विद दिस ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। Now I meet you in the next video, जिसमें हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लास इलेवंथ इंग्लिश की प्लेलिस्ट गिवन है जहाँ से आप सारे चैप्टर्स पढ़ सकते हो, प्लस मेरी इंस्टाग्राम आईडी गिवन है जहाँ पे सारे चैप्टर्स के नोट्स हैं। तो with this bye bye, take care, best of luck and I meet you in the next video.